इस वीडियो में मैं आपको Dichotomy का कंसेप्ट इजी वे में विद एग्जांपल बताऊंगी। Dichotomy एक लिटरेरी टेक्निक है जिसका मतलब ये होता है कि चीज़ों को दो हिस्सों में इक्वली डिवाइड करना और कौन सी चीज़ों को जो दोनों एक दूसरे से ऑपोजिट हों, यानी दो चीज़ें जो हैं एक दूसरे से बिल्कुल उनका एंटोनिम है, बिल्कुल ऑपोजिट बात की जा रही है और उनको हमने मतलब बैलेंस रखना है। आपके सामने एक बहुत ही फेमस एग्जांपल है यहाँ पे डॉक्टर फॉस्टस से। डॉक्टर फॉस्टस जो है वो एक प्ले है जो कि क्रिस्टोफर मार्लोव ने लिखा हुआ है और उसमें होता ये है कि डॉक्टर फॉस्टस से ये गुड और बैड एंजल्स जो हैं वो बात कर रही हैं। अब गुड एंजल ने जो डायलॉग बोला है वो क्या बोला है, sweet Faustus think of heaven and heavenly things. It's mean कि यहाँ पे गुड एंजल जो है वो क्या कह रही है डॉक्टर फॉस्टस से, वो कह रही है कि मतलब कितने प्यारे अंदाज से बुला रही है स्वीट फॉस्टस। वो कह रही है कि तुम हेवन के बारे में सोचो, जन्नत के बारे में और जन्नत की चीज़ों के बारे में, और कहीं भी अपने आप को भटकने ना दो। अब इंसान जो है जब भी कोई डिसीजन लेने लगता है उसके पास मतलब दो तरह की उसकी बातें जहन में आ रही होती हैं। एक तो उस सोच रहा होता है कि नहीं मुझे ये काम नहीं करना चाहिए, तो वो जो चीज़ें सोच रहा है, और एक जो है एक बात उसके जहन में आ रही होती है नहीं मुझे मतलब ये वर्ल्डली चीज़ों की तरफ देखना चाहिए, मुझे इन्हीं चीज़ों से मतलब अभी फ़ायदा होगा। दो तरह की सोचें उसके जहन में आ रही होती हैं। अब यहाँ पे उन्होंने उन दो सोचों को ना गुड और बैड एंजल के थ्रू प्रेजेंट किया है, और गुड एंजल जो है वो उसे बता रही है कि तुम इस तरह ना आओ, किसी के वसवसे में ना आओ, तुम सिर्फ हेवन के बारे में सोचो और हेवनली थिंग्स के बारे में। जबकि ईवल एंजल जो है वो कह रही है कि no Faustus think of honour and of wealth, यानी तुम दुनिया मतलब ये सोचो ना कि तुम्हें अभी क्या मिलेगा, अभी तुम्हें ऑनर मिलेगी, तुम्हें बहुत ज़्यादा पैसा मिल जाएगा, तुम्हारे कंट्रोल में हर चीज़ होगी। तो यहाँ पे दिखाया हुआ है कि दो चीज़ें जो हैं दोनों ओपोज ओपोजिट ग्रुप्स हैं, ग्रुप नहीं सॉरी बैड और गुड एंजल्स हैं, दोनों एक दूसरे से अपोजिंग बातें कर रही हैं। तो यहाँ पे ये चीज़ जो है वो Dichotomy कहलाएगी। ये कंसेप्ट जो है यानी ये जो अपना अपना कंसेप्ट बता रही हैं बिल्कुल अपोजिट थिंकिंग है इन दोनों की, ये चीज़ Dichotomy कहलाएगी। बहुत ही ईजी सा कंसेप्ट था, I hope कि आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। इससे रिगार्डिंग आपका कोई क्वेश्चन है, कोई ओपिनियन है, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। And thank you so much for watching.